हाय दोस्तों नमस्ते। जैसे कि आप सब अभी कमेंट कर रहे थे मुझे कि बिहार टीईटी में मैंने दिखाया था कि टोटल जो है अड़सठ प्रश्न गलत है। इस बात को लेकर के आप देख सकते हैं ये लेटर जो है शिक्षा विभाग के द्वारा जो है जारी किया गया है ग्यारह बारह दो हज़ार सत्रह को, जिसमें ये साफ साफ लिखा गया है कि बिहार टीईटी में जो है 40 या उससे अधिक गलतियां है या गलत है प्रश्न एवं उसके आंसर, जिसका मार्क्स देते हुए संशोधित रिजल्ट जारी किया जाए। लेकिन उससे भी बड़ी बात कि 40 से ज़्यादा प्रश्न आप यहाँ पे ये नहीं बताया गया है कि कितना प्रश्न गलत है, 40 या उससे ज़्यादा प्रश्न एवं आंसर जो है गलत है। यही आपको मैं दिखा रहा हूँ, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये आज का न्यूज़पेपर में आप यहाँ पे देख सकते हैं। वहीं शिक्षा विभाग ने जो है 11 दिसंबर को परीक्षा समिति को पत्र लिखकर बताया था कि दोनों विषयों मिला के जो है 28 नहीं कुल अड़सठ प्रश्न गलत थे। जी आप देख सकते हैं। वहीं शिक्षा विभाग ने 11 दिसंबर को परीक्षा समिति को पत्र लिखकर बताया था कि दोनों विषय मिलाकर 28 नहीं कुल जो है अड़सठ प्रश्न गलत है। जी हाँ, 68 प्रश्न जो है गलत थे, आप देख सकते हैं। यह वहीं जो है याचिका में बिहार विद्यालय परीक्षा समिति पर जो है यह भी आरोप लगाया गया है कि ओएमआर सीट और स्क्रूटनी के नाम पर जो है प्रत्येक विद्यार्थी से 102 और 70 रुपये लिए गए हैं। जी हाँ, वो यही यह जो है वही न्यूज़ है जिसमें टीईटी अभ्यर्थियों ने अपील दायर किया है, हाईकोर्ट में केस दायर किया हुआ है। ये उसी का न्यूज़ है। आप देख सकते हैं कि बिहार टीईटी में कुल मिलाकर जो है दोनों विषयों मिलाकर के, सबसे बड़ी बात पेपर वन और पेपर टू में जो है दोनों पेपर को मिला करके 28 नहीं कुल अड़सठ प्रश्न गलत है, क्योंकि दोनों पेपर में जो है बहुत सारे भाषाएं हैं, जिन भाषाओं को बहुत सारे सब्जेक्ट्स है, इन सारे सब्जेक्ट्स को मिला करके जो है गलतियां बताई जा रही है कि अड़सठ गलत थे। तो ऐसे में आप सब ने ये देख लिया कि अड़सठ प्रश्न जो है बताया जा रहा है गलत है। आप देखना कि ये है कि सच में अड़सठ प्रश्न गलत है या नहीं, हाईकोर्ट ही इसका फैसला करते हैं, उसके बाद ही कोई निर्णय ले पाएगा कि सच में अड़सठ प्रश्न गलत है या नहीं। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। Thanks for watching my video.